नमस्कार, आप हैं good morning news के साथ। सरकार के सख्त निर्देश के बावजूद आए दिन कहीं न कहीं से शादी समारोह में हर्ष फायरिंग की सूचना मिलती रहती है। वहीं ताजा मामला सुपौल जिले का है, जहां एक शादी समारोह में वरमाला के दौरान हर्ष फायरिंग की गई। खास बात यह है कि हर्ष फायरिंग में निकली गोली दुल्हन के शरीर के आर पार होकर एक अधेड़ को भी लग गई। जानकारी मिली कि यह वीडियो प्रतापगंज थाना क्षेत्र का है, जहां देर रात शादी समारोह में हर्ष फायरिंग किया गया है।
के जीवन नैया को स्वीकार करेंगे और वह घड़ी आ चुकी है। इसके लिए मैं आप तमाम बरियात्री एवं सरयात्री से निवेदन करूंगा।
एहिठिना छौ कोइ, एहिठिना छौ कोइ के मारने है? हाँ, एहिठिना के आदमी फोड़लकै, एहिठिना के आदमी फोड़लकै।
बता दें कि यह घटना प्रतापगंज प्रखंड के गोविंदपुर वार्ड तेरह में शादी समारोह का बताया जा रहा है, जहां बाराती पक्ष के लोगों द्वारा किए गए हर्ष फायरिंग में दुल्हन को ही गोली मार दी गई। गोली दुल्हन के पैर में आर पार होकर एक अधेड़ व्यक्ति को भी जा लगी। जानकारी मिली है कि गोली लगने के बाद दुल्हन और एक अधेड़ गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। दोनों घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती किया गया। वहीं जानकारी मिली है कि गोली चलाने वाले बाराती अभी फरार हो गए, जिनकी पुलिस लगातार तलाश कर रही है और मामले की जांच में जुट गई है। घटना के बाद शादी समारोह में सन्नाटा पसर गया। गोली लगने के बाद भी दुल्हन की शादी हुई और उसके बाद उसे इलाज के लिए भर्ती किया गया, जहां दुल्हन सहित एक अन्य की हालत अभी ठीक बताई जा रही है। बता दें कि दोनों खतरे के बाहर हैं अभी। सवाल ये उठता है कि सरकार के इतने सख्त निर्देश के बावजूद भी लोग इतनी लापरवाही कर रहे हैं। आए दिन ऐसे हर्ष फायरिंग की खबरें हम सभी को देखने और सुनने मिलती हैं। खबरों में अपडेट बने रहने के लिए बने रहिए हमारे चैनल good morning news के साथ। नमस्कार।